इरान का एक बहुत बड़ा साथी मिलिश्या हीतु इस वक्त इसराइल के लिए सबसे बड़ी चुनोती बन चुका है यमन के हीतु विद्रोईयों ने वो मिसाइल दिखाई है जो उसने इसराइल पर दागी थी और नेतन याहू का हर डिफेंस सिस्टम उसे रोकने में नाकाम रहा था इसराइल के इस नए डर को लेकर तीन बड़ी बाते पता चली है जो आपको हैरान कर देगी यही वो मिसाइल है जिसने इसराइल को बुरी तरह डरा दिया है यह जहां गिरेगी सब तबाह हो जाएगा हूती ने इसकी गैरंटी दे दी है मिसाइल जहां गिरेगी उसका हश्र ऐसा होगा 15 सितंबर के हमले के बाद इसराइल को पता चल गया है कि ना सिर्फ हमास और हिजबुला बलकि यमन के हूती उसके सबसे बड़े दुश्मन है जिसे गंभीरता से लेना होगा क्योंकि यही है इरान का ट्रिपल एच यह है हूती की बलिस्टिक मिसाइल फिलिस्तीन 2 रेंज 2000 किलोमीटर से ज्यादा फिलिस्तीन 2 को इरान की खैबर शिकन मिसाइल का ही एक वेरियंट या नकल माना जा रहा है हूती की मिसाइल और उसकी लॉंचिंग के आफ्टर इफेक्ट्स के बाद यमन की जमीन पर यह मलवा देखिए जिसने अमेरिका की हिम्मत को जला कर राक कर डाला है अगर ये वीडियो बाइडन देख रहे होंगे तो बहुत मायूस होंगे इसमें कोई शक नहीं इन दो तस्वीरों से पूरे पश्चिमेशिया में बहुत ज्यादा खलबली मची हुई है इसराइल के साथ साथ अमेरिका को 440 वोल्ट का जटका लगा है एक तरफ इसराइल पर हमला करने वाले हूती मिलिशिया की मिसाइल है तो दूसरी तरफ अमेरिका के उस ड्रोन का मलबा है जिसे दुनिया का सबसे खतरनाक किलर ड्रोन कहा जाता है जितनी बड़ी यमन की अर्थ विवस्ता नहीं है उससे महंगे तो अमेरिका के ट्रोन है जिसे हूती विद्रोही अपने मिसाइलों से गिरा रहे हैं इन दो तस्वीरों ने यमन के अंदर एक नया जोज बर दिया है इसराइल और अमेरिका का नया फायर ब्रैंट दुश्मन तयार कर दिया है यमन की सड़कों से लेकर बड़े चौराहों तक अमेरिका और इसराइल के खिलाफ गुस्सा देखिए कलेशनिकोफ लहराता ये मजमाही हूती कहा जाता है जो गज़ा और फिलिस्तीन के लिए इसराइल और अमेरिका को लगातार चैलेंज कर रहा है कभी लाल सागर में अमेरिका और इसराइल से जड़े जहाजों को टार्गेट करके ये धमाके वाकई डराते हैं कभी अमेरिका के किलर ड्रोन को उड़ा कर बताते हुए कि यमन का आसमान उनके लिए सुरक्षित नहीं तो कभी इसराइल की तरफ ना सिर्फ मिसाइल फायर करके बलकि इसराइल के ये डिफेंस को नाकाम साबित करते हुए हूती लगातार चुनौती दे रहे हैं सबसे पहले उस मिसाइल की बाद जिसने ना सिर्फ इसराइल के कैई शहरों में खौब भर दिया है बलकि अमेरिका को भी परिशान कर दिया है फिलिस्तीन के जंडे वाले रंग से तयार इस मिसाइल का नाम है फिलिस्तीन टू और ये एक हाइपरसॉनिक मिसाइल है उती मिलीशिया इस मिसाइल को आसमान की तरफ तान देता है टारगेट इसराइल है इस वक्त यमन का सबसे बड़ा दुश्मन फिर शुरू होता है काउंटडाउन 5, 4, 3, 2, 1 और मिसाइल लॉंच हो जाती है ये मिसाइल बढ़ जाती है इसराइल की तरफ दूसरे कैमरे से देखिए ये वीडियो एक ड्रोन से बनाये गया है आसमान को चीरते हुए नेतन याहू को बहुत बड़ा शौक देने निकल जाती है ये मिसाइल इसराइल में जहां मिसाइल गिरती है उसकी तस्वीरें डराने वाली है इसराइल से आए वीडियो देखिए इन तस्वीरों में इसराइल का खौफ है इसराइल डरा हुआ है ये साइरन की आवाज नहीं लग रहा है कि इसराइल में जैसे कुछ चिला रहा है बचाओ बचाओ क्योंकि इस्राइल पर हुआ है एक ऐसा हमला जिसने इस्राइल की तमाम सुरक्षा की गारंटी को फेल साबित कर दिया है हुटी मिलिशिया का दावा है के मिसाईल उस्ची ने तैयार की है और इरान भी यही दावा कर रहा है कि उसे भी इस मिसाईल के बारे में 15 सितंबर को पता चला है जब यमन से ये मिसाईल इस्राइल की तरफ दागी गई यमन के हुटी विद्रूईयों का दावा है कि मिसाईल ने 2040 किलोमीटर का सफर 11 मिनट 30 सेकंड में पूरा किया ये एक हाईपर सौनिक बिलिस्टिक मिसाईल थी यानि इसके रफतार थी एक सेकंड में 3 किलोमीटर यमन से लॉंच होने के बाद ये ऐसी ट्रजिक्टरी में इसराइल की तरफ बढ़ी तो लाल सागर के उपर से जाकर अपने टार्गिट तक पहुंची इस दोरान लाल सागर में अमेरिकी जंगी जहाज के अन्टी मिसाईल सिस्टम इसे नहीं रोक पाए साओी अरब और मिसर भी देखते रह गए और आखर में जॉर्डन के लावा इसराइल बीस मिसाईल को रोकने में नाकाम साबित हुआ फिलाल अमेरिका के इस ड्डून पर बहुत बड़ी आफ़ता चुकी है अमेरिका ने जिस ड्रून से अफगानिस्तान में सैक्लो टार्गेट खत्म कर दिये जिस ड्रून से अलजवाहिरी को मारा वही ड्रून अब यमन में मारा जा रहा है इस वीडियो ने अमेरिका के होश उडा दिये है इस तस्वीर में आफ साथ देख सकते हैं कि हूती अमेरिका के सबसे खतरनाक MQ-9 ड्रोन के मलबे पर खड़े हैं हूती लडाकों का दावा है कि उन्होंने अक्तुबर साथ के बाद से अब तर अमेरिका के 10 MQ-9 ड्रोन गिरा दिये हैं एक हफते के अंदर ये तीसरा ड्रोन है जिसे हूती ने मार गिराया जबकि 2015 के बाद से ये पंदरवा ऐसा ड्रोन है जिसका हूती ने शिकार किया है हाला कि बाइडन की टीम कह रही है कि उसने कोई ड्रोन नहीं खोया है लेकिन यामन के जामर इलाके में ये मलबा कोई और कहानी समेटे हुए है गरीब तीन सो करोर लुपे का ड्रोन जो पचास हजार फीट की उचाई पर होता है उसे हूती की एर डिफेंस मिसाइल ने मार गिराया अमेरिका भी जानता है कि ये काम आसान नहीं है इसराइल पर हमास के हमले के 11 महीने पूरे हो चुके है गजा पर इसराइल के आपरेशन के भी 11 महीने पूरे हो गए है 11 महीनों की तबाही का दौर ऐसा चला है कि युद का एपी सेंटर अब गजा से निकल कर इसराइल और लिबनान बॉर्डर के साथ-साथ यमन और लाल सागर में पहुंच चुका है गजा में चल रही बंबारी के बाद यमन के होती प्रो आक्टिव हैं उनको इरान का पूरा समर्तन भी है वो लाल सागर में इसराइल के जहाजों को निशाना बना रहे हैं अमेरिका और बिटेन के हमले उन्हें डराने में नाकाम रहे हैं उती ने इसराइल और उससे वो इसराइल के जहाजों या उसके लिए माल ले जा रहे कारगो शिप को लगातार टार्गेट कर रहे हैं यहीं से एशिया की तरफ से यॉरप को रास्ता जाता है दुनिया की सबसे एहम शिपिंग लेन मिस्र की स्वेश किनाल से गुजरती है लाल सागर का रास्ता ब्लॉ तक लंबा हो गया है तीन से पांच दिन का सफर बढ़ चुका है यानि ज्यादा लागत ज्यादा वक्त और कारोबार पूरी तरहां चौपट यही है यमन के हूती विद्रोहियों का टार्गेट इसमें कोई शक नहीं कि इसराइल और अमेरिका के सामने यमन नाम का नया खत्र पर है क्योंकि घजा को लेकर पहले आकरोश के बाद अब यमन सीधा इसराइल के खिलाफ युद्ध शुरू कर चुका है इससे पहले हूती विद्रोहियों ने इसराइल पर ड्रोन और क्रूज मिसाइल से कई हमले किये लेकिन 15 सितंबर का हमला ज्यादा खतननाक कहा इसमें यमन की बिलिस्टिक मिसाइल ने इसराइल के एडिफेंस को चीड डाला है और अब इसराइल महसूस कर रहा है कि उसकी सबसे बड़ी ताकत खत्म होती जा रही है इसराइल के एडिफेंस नेटवर्क नाकाम साबित हो रहे है